नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं आपके साथ कुसुम और आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे एक crpf के जवान ने अपनी पत्नी को पुल से नदी में फेंक दिया और इस साजिश के तहत उसने घटना को एक हादसे का रूप दिया। दरअसल bihar के gopalganj से हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है। यहाँ एक crpf के जवान ने अपनी पत्नी को पुल से नदी में फेंक दिया। इसके बाद उसने महिला के परिवारजनों को फोन करके कहा कि आपकी बेटी सेल्फी लेने के दौरान नदी में गिर गई। सूचना मिलते ही पुलिस और एनडीआरएफ की टीम मौके पर पहुंची और महिला की तलाश में जुट गई। घटना बैकुंठ थाना क्षेत्र के बंगला घाट की है। लापता महिला मशरक थाना क्षेत्र के सपा गांव के मनीष कुमार सिंह की पत्नी गुड़िया कुमारी के रूप में बताई जा रही है। दोनों की शादी साल 2019 में हुई थी। महिला के भाई मुकेश कुमार सिंह का आरोप है कि उनकी बहन को दहेज के लिए ससुराल में हमेशा प्रताड़ित किया जाता था। रक्षाबंधन के दिन भी मारपीट हुई थी। रविवार की रात गुड़िया को उसके पति पुल पर घुमाने के बहाने भांगरा पुल पर ले जाते हैं और गंडक नदी में फेंक देते हैं। इसके बाद पति ने सेल्फी लेने के दौरान पुल से नदी में गिर जाने की जानकारी देते हैं। महिला के पति और crpf के जवान मनीष कुमार सिंह के ने महिला के परिवारजनों को सेल्फी लेने के दौरान पुल से नदी में गिरने की जानकारी दी थी। परिवार को जानकारी मिलते ही वो बांग्ला घाट पहुंचे और महिला की तलाश में जुट गए। वहीं सूचना मिलने पर स्थानीय सीईओ गौतम सिंह के साथ पहुंची एनडीआरएफ की टीम ने गंडक नदी में लापता महिला की तलाश में सर्च ऑपरेशन शुरू किया। वहीं एनडीआरएफ इंस्पेक्टर रवि खान ने बताया कि सीईए ने सूचना दी कि महिला पुल से नीचे गिर गई, जिसके बाद हम लोग दोनों से, दोनों ओर से नदी में सर्च ऑपरेशन चला रहे हैं। फिलहाल महिला की बॉडी नहीं मिल पाई है और गौतम सिंह ने बताया कि एनडीआरएफ की टीम महिला की तलाश में लगी हुई है। सर्च ऑपरेशन लगातार जारी है। अभी तक महिला की बॉडी नहीं मिल सकी है, लेकिन तलाश जारी है। महिला के परिजनों की शिकायत पर भी मामले की जांच कर रही है। हालांकि अभी तक किसी भी प्रकार के साक्ष्य नहीं मिले जिससे ये साबित हो सके कि पति ने ही अपनी पत्नी को नदी में धक्का दिया था, क्योंकि कि उस वक्त कोई भी वहां मौजूद नहीं था कि वो देख सके कि किसने इस घटना को अंजाम दिया, जिस कारण केवल महिला की बॉडी की तलाश ही जारी की जा रही है।